हलो बच्चो कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे और खूब मन लगा कर पढ़ाई कर रहे होंगे सो बच्चो आज की जो वीडियो है उसमें हम पढ़ेंगे लीफ अपाइसस के बारे में इससे पहले की वीडियो में हमने डिफरेंट टाइपस ओफ लीफ पढ़ा था ठीक है पामेटली कंपाउंड लीफ अब हम देखेंगे लीफ अपाइसस लीफ अपाइसस का मतलब क्यों होता है लीफ एपेक्स जो लीफ की एपेक्स होती है एपेक्स मतलब चू टॉप मोस्ट पोजिशन होती है लीफ की जिसको हम लीफ की टिप भी बोलते है वो कैसी होते है वो डिफरेंट टाइप की होती है और वो कैसी होती है वो हम आज पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम देखेंगे एक्युमिनेट ठीक है एक्युमिनेट में के केस में क्या होता है एक्युमिनेट लीव टिप हम बोलते है इस प्लांट के जो लीव टिप है वो लीव टिप कैसी है और किया है एक्विनाइट है अक्विन्ट का मतलब क्या होता है और sharp pointed apex with a straight margin that means जो लीफ की जो टिप होगी वो क्यों होगी शार्प होगी और तो यहाँ पर देखिंगे एक्जाम्पल च्रहर नसिफे सिर्बि तो यहाँ होगी जो लीफ क्यों होते है पाल मिलत क materi करी में क स्थाइव तो उसको हम भोलेंगे अक्मिनेट लीविट टिप सइकंड गर्मारण मिलता है Bushề ऑचिड कि कहीं हमें कि तेखने को मिलता है ending in a point, forming an acute angle, हमें क्या देखने को मिलेगा, एक acute angle type का leaf क्या बनाती है, वो angle देखने को मिलेगा, देखो, ये, ये जो angle यहां पे हमें बन रहा है, वो क्या होता है, acute angle, ना leaf के straight angle, straight में दिखाएगी, अपना arrangement, ना ही more than 90 degree, that is obtuse, तो यहां पे leaf का जो leaf tip जो होती है, वो कैसा angle बन यहां पे हम यह नहीं दिखेंगे क्यों leaf tip sharp है, pointed है, कैसी है, यहां पे leaf tip कैसी है, leaf का जो point है, ending point है, वो क्या बना रहा है, एक acute angle बना रहा है, इसलिए हमने उसको क्या बोल दिया, acute, नाम से ही पता चला है, क्यों बना रहा है, acute angle, यानि कि 90 degree से कम, यह जो leaf होगी, यह ऐसे ह होगी, ठीक है, यह और यह, इस तरीके से, वो leaf ऐसे भी हो सकती है, देखो, यहां पे भी 90 degree से कम angle बना रहा है, ठीक है, ऐसे भी हो सकती है, यहां पे angle क्या बना रहा है, 90 degree से कम, acute angle, तो उसको हमने क्या बोल दिया, acute, next जो है हमारा, वो है, apiculate, apiculate leaf देखेंगे है, यहां पे, apiculate leaf में हमें क्या देखने को मिलेगी, terminated by a short, sharp, flexible point, यहां पे जो leaf, जो terminal position पे जो leaf end होगा, जो terminate करीगी leaf, वहां पे क्या देखने को मिलेगा हमें, short, sharp, flexible point, यह क्या हमें, point दिख रहा है, यह क्या होगा, short होगा, छोटा सा होगा, flexible and sharp point हमें यह देखने को मिलेगा, त ठीक है, apiculate, acute और accumulate, differences पाता होने चाहिए, accumulate क्या है, acute क्या है, apiculate क्या है, next हम दिखेंगे codate, codate के case में हमें क्या देखने को मिलेगा, an apex drawn out into a long slender tail, अब हमें क्या दिख रहा है, ये जो apex है, ये थोड़ी लंबी हो जाएगी, अब इसके tail क्या हो जाएगी, यह लंब्य हो जाएगी, ठीक है, into a long slender tail, उसको हम क्या बोलेंगे, coded, यह जो tip है इसकी, यह थोड़ी क्या हो जाएगी, लंब्य हो जाएगी, into a long slender tail, लिखा है, an apex drawn out into a long slender tail, यह जो apex है, वो किस में convert होगी है, long slender tail में convert होगी है, अप्पिकुलेट के केस में हमने देखा था वहां पे क्या था? पॉइंट? शॉट था ते्क मिसफशाप, फ्लेक्सिबल पॉइंट बट कॉडट के केस में क्या है, वह जो टेल है वो क्या हुगी है? λॉंग हो गी है, ऐपेक्स जो हो गया, वह लंबा हो गया है सपोर्ट करवाधे जो यह मैं वह सी तेंड़र हो जाती और कॉइलोगी तो उसको हम क्यों बåलते हैं जिस वह कौन सा टाइप हो गया यह簡 स्वार्ट होती कि यह ये क्यों से सब्सने कोणना त्रसूल आगया अक्योंग एक क्यों से ठेखले जेंचाय औरños नूट का लिजिए औरी कापई में तो उससे आपको हैल्प मेलेगी ठीक है अब नेक्सट जो हम दिखते हैं वह देखते हैं अब next जो हम देखेंगे वह है cleft क्लेफें आम क्या देखने को मिलता है लेफ्ट में हमें देखने को मिलेगा कि जो एपेक्स है वो क्या होगा divided होगा into rounded और straight marginal straight margin lobes में ठीक है जैसे हम fishes के में देखता है फिस का जो fin होता है ठीक है वो क्या होगा divided हो जाता है ठीक है यहाँ पर diagram देखो आप यह जो यह हमारा mid rib हो गया leaf का this is the mid rib यह margin होगे leaf के तो यहाँ पर से क्या हो रहा है यह divide हो जा रहा है ठीक है जो leaf का जो apex है ठीक यह leaf की जो point apex मतलब point हमें leaf में एक apex देखने को मिलता है जैसे यहाँ पर हमें tip दिख रही है एक tip ठीक है apex का मदब tip माल लीजा आप तो वहाँ पर हमें cleft के case में क्या देखने को मिलेगा जो apex है वो डिवाइड हो जा रही है ठीक है यह तो वह rounded shape में divide हो जाएगी या फिर वो straight marginal lobes में क्या हो जाएगी divide हो जाएगी ठीक है वो हमें उसको हम बोलते है cleft यहाँ पर भी हमें leaf का apex ऐसे दिखाए देगा तो उसको हम बोलेंगे cleft और नेक्स जो हम देखते है वो होता है cuspidate cuspidate की case में हमें क्या देखने को मिलता है जो leaf ending होती है वो क्यों होती है long rigid होती है और spiny point बनाती है ठीक है यहाँ पर हमें spine like point दिखेगा आगे से तो उसको हम क्या बोलते है cuspidate next जो हम देखते है वो है emarginate emarginate की case में क्या ओगा देखो an apex provided with a deep notch यहाँ पर हमें leaf में क्या दिखेगा एक deep notch दिखेगा यह दिख रहा है आपको ये यह क्या है knowledge है तो उसको हम क्या बोलते है enlarginate fulfilled हमें लीफ की apex में क्या दिखेगा एक deep notch दिखेगा उसको हम बोलते हैं इमार्जिनेट apex next जो हम देखेंगे वह है obtuse obtuse के case में हमें क्या देखने को मिलेगा जो leaf apex हो क्यों जाएगा blunt हो जाएगा blunt और rounded यह ऐसे करके क्यों हो गया leaf का जो apex हो क्यों हो गया ब्लंट हो गया यह फिर rounded भी बोल सकते हैं तो हम बोलेंगे leaf apex is obtuse ठीक है next जो है वह है refuse refuse के case में हमें क्या देखने को मिलता है यह देखिए refuse के अगर हम e marginate और obtuse को मिला दे तो हमें refuse मिलेगा यानि कि यहां पे हमें हलका notch भी दिखाए देगा और यह हमारे यहां लीफ का tip ए लीफ को जो apex है वो क्यों हो जाएगा obtuse हो जाएगा ठीक है अगर हम e marginate और obtuse को मिला दें तो हमें क्या मिलेगा रेट्प्वस मिलेगा okay e marginate का करेक्टर क्या है हमें आप पर notch मिल ला है और obtuse का क्रेक्टर क्या जो लीफ टीप है वो obtuse हो जा रही है तो रेट यूज में भी लिखा है देखो and obtuse or truncate apex with a shallow notch यहां पर नौच भी दिख रही है हमें और लीफ की जो apex सब्सक्राइब कैसे हो जा रही है obtuse हो जा रही है तो उसको हमने क्या बोल दिया रेट यूज बोल दिया ओल राइट जो next है हमारा वह रांडेड रांडेड में हमें देखने को मिलता है कि जो लीफ का जो margin है margin and apex forming a smooth arc जो margin है वह क्या बना रहा है एक smooth arc बना रहा है और कि क्या होता है जब हम circle में ऐसे करके आर का कट करते हैं तो वह आर की तो होता है ठीक है तो यहां पर हमें देखने को मिलेगा कि लीफ जो लीफ का जो apex है वह क्या बना रहा है एक smooth arc बना रहा है तो उसको हम बोलेंगे rounded apex with leaf with a rounded apex जो last है हमारा वह है ट्रंकेट में हमें क्या देखने को मिलेगा कि अगर यह हमारी leaf है जैसे हमारी यह leaf होते है इसको अगर हम यहां से cut कर दे तो हमारी leaf कैसे बचेगी सिर्फ इतनी leaf बचेगी ना ऐसे यही तो बचेगा हमारे पास तो ट्रंकेट में हमें ही दिखता है कि appearing as if cut off at the end at the end में से हमने leaf को क्या कर दिया है cut कर दिया है तो जो cut करने के बाद हमें portion दिखता है उसको हम क्या बोलता है अगर वैसा हमें कुछ leaf के apex में दिख रहा है तो उसको हम बोलेंगे ट्रंकेट समझ में आ गया cleft क्या है जहाँ पर apex के हो रहा है दो पार्ट में divide हो जा रहा है कसपीड़ क्या है जहाँ पर leaf और long हो रहा है और rigid spiny point बनाईगा एर टिप पर ठीक है E marginate क्या है जहाँ पर एक shallow notch बन रहा है obtuse क्या है जहाँ पर tip है वो क्या हो है यह ब्लंट हो जा रही है या फिर राउंडेड हो जा रही है ठीक है रेट्यूस क्या है रेट्यूस में क्या है जब हम इमार्जिनेट और अप्ट्यूस को मिला दे रहे हैं यानि कि वहाँ पे हमें नॉच भी दिखाई दे रहा है और जो टिप का एंड है जो टिप है वो क्य तो कट ने के बात जो portion बसता है उसको हम बोलता है ठीक है समझ में आया आपको ए वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्रीս वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और अगर आपको कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो प्लीस कमेंट कीजिए आपको वीडियो कैसे लगी वो भी मुझे कमेंट करके बताईए तिल देन बाबाई टेक केर